नवस्कार दोस्तों मेरे चनल व्लोग्स आप मोकेश मंडेत में गवाई फिर से आपका स्वागत है आज की हमारी वीडियो है डेली टू मुंबई और आज मैं जा रहा हूं मुंबई और अभी रात के दो बजे हैं और मैंने एरपोर्ट जाने के लिए टेक्सी की हैं और हम य दोमेस्टिक पे कितने गंटे पहले जाना चाहिए तो ठीक है अभी एरपोर्ट चलते हैं प्लीज वीडियो का इन तक देखें वीडियो में बने रहें तो अभी हम एरपोर्ट आ चुके हैं और डोमेस्टिक प्लाइट लेने के लिए वैसे मेरी में आपको टू आर्स और थ्री आर्स पहले जाना चाहिए लेकिन कभी-कभी डिपैंड करता है अगर आप फेस्टिवल के टाइम पे जा रहें जैसे दिवाली के टाइम पे जा र हैं यह तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है यह सामने जो देख रहे हैं यह डैली एरपोर्ट के सामने का नज़ा रहा है और यह देगी कितना जबर्दस लग रहा है रात में यहां पर आप जब एरपोर्ट जाते हैं तो अपने एक बार घर भी अच्छे से अपना सामान चेक ंगी और मुंबई जाने के लिए यहां पर जो यहां पर जो इंट रिश हैं एक से लेक्वाट तक तक गेट हैं अप किसी भी गेट से आप एंट्री कर सकते हैं और अलतowej और जैसे अप अंदर जाएंगे यह सामने आपको दो हाथी दिखेंगी और यह अंदर अन्दर में जा रहे हैं तो उसकी कोई जरुवत नहीं है यहाँ पर सबसे पहले आप जिस फ्लाइट का आपका टिकेट है आप वहाँ पर उनके काउंटर किसी से भी पूछ सकते हैं को ही बता देगा वहाँ पर जाकर आप बोडिंग पास लें उनसे पूछे कि आपकी फ्लाइट के ट यह मेरा फ्रेंड है तो अभी हम साथ जा रहे हैं और यह डेली एरपोर्ट का भी हुए तो यह नागपूर जा रहा है इसकी फ्लाइट पहले है और यह नागपूर से फिर बाद में बोंबे आएगा तो मैं अलग जाओंगा मेरी फ्लाइट अभी एक घंटे बाद किया है अभी चेकिंग होने के बाद अभी हम थोड़ा सा एपोर्ट पे विजिट करते हैं पावर बैंक और कोई भी एलेक्ट्रोनिक आइटम आपने लगेज में ना रखें जो आपका कैरी बैग होता है जो आपने साथ लेके जाते है उसमें ही रखें क्योंकि पावर बैंक अगर यह देखिए डैली एरपोर्ट का जबदस्त ही और यहां पर बहुत सारे शोपिंग के लिए ओप्शन्स हैं तो आप यहां पर शोपिंग भी कर सकते हैं हलाकि वह कोश्ली होती है यह सामने जो आप देख रहे हैं स्पाइस जैट तो मैं डैली से मुंबई जा रहा हूं 4600 ओपीज और फ्लाइट के लिए आप ऑनलाइन बहुत सारी साइट्स हैं वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं जितना दिन आप पहले बुक करते हैं उतना ही आपको सस्ती फ्लाइट मेलते हैं हाँ अगर आप किसी ओफिस के थ्रू जा रहे हैं तब आपको फ्लाइट सस्ती और मेंगी टेंशन नहीं होती है तो यह डेली एरपोट है तो प्लीज वीडियो को एन तक देखें और लाइक करें और प्लीज बाकी पार्ट्स भी देखें इसके और जो मेरे पराने पार्ट्स हैं वो भी ज़रूर देखें और मेरे शॉर्ट्स वीडियों वो भी देखें और आपकी टिकेट पर जो गेट की एंट्री का नंबर लिखा होता है वो आप डिस्पेले पर देख सकते हैं और वहीं पर आप गेट पर जाके आप जा सकते हैं तो अभी जो हमारी फ्लाइट है वो काफी दूर खड़ी हुई है तो हमें बाई बस जाना होगा जो कि एरपोर्ट म में बस सर्विस होती है तो अभी हम इसमें बैटके और हमारी फ्लाइट की तरफ जाना है क्योंकि अभी जस्ट 10 से 15 मिंट्स में फ्लाइट उड़ने के लिए तैयार हो जाएगी तो चलिए चलते हैं फ्लाइट की तरफ हम बाईट बाईट झाल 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 तो अभी हमारी फ्लाइट मुंबई लेंड हो चुकी है और अभी हम यहां से मैं आपको दिखाऊंगा मुंबई एरपोर्ट का बाहर करना जा रहा और सबसे पहले जो होगा वो मुझे होटल सेर्च करना होगा अगर आप पहले से उनलाइन होटल बुक कर देते हैं तो कि आप होटल कहां पर ले सकते हों किस बजट में आप होटल ले सकता है झाल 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 मुंबई में अगर आप पहली बार आएं तो मैं आपको बता दू होटल बुक करने का जो बेस्ट तरीक है न मुंबई में और जो आपको सस्ता भी पढ़ने वाला है आप वही भी एप डाउनलोड कीजिए ओयो एप हो या मेक माई ट्रीप हो और वहां से होटल का कॉंटक्ट नंबर लीजिए ओनलाइन पे नहीं करना है और आप डिरेक्ट वहां पर बात करके औ और आप ओटो में या फिर ओटो में जाते हैं तो हम पर मीटर चेक करें और मीटर चलता है और इसके अलावा आप सबसे बैस्ट ऑप्शन है कि अगर आप सिंगल है तो आप ऑनलाइन रैपिडो बाइक वहां पर चलती है वह आप करें वह सस्ता पढ़ता है उसके थुरू आप जाके खुद ही प्रोपर्टी वह प्रेकरें तो वह आपको सस्ता पढ़ने वाला है क्योंकि इसमें कोई एक्स्ट्रा कमिशन जो है वह रजाता है अगर आप अपर प्रोपर्टी वाले करें तो हमारे पास अबलेवली नहीं है आप बेट कर लीजिए या फिर आप रि 1500 में एक अच्छा होटल मिल जाएगा और मैं जिस होटल में मैंने अभी दिखा है था आपको यहाँ पंद्राइसों से लेके आपको 5000 तक टी रूम अबलेवल हैं आप अपने सारा प्ले सकते हैं तो आपको अगर होटल की जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमिल सेक्शन में जाके आप लिख सकते हैं और मैं होटल का नंबर भी डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल दूँगा और यहां पर आप यहां की लोकल मार्किट है और यहां पर मैंने पहला दिने आज मेरा यह तोड़ला है और होटल काफी अच्छा है मैं इसका रूम भी आपको दिखांगा और सबसे अच्छी बात है कि यहां की जो सर्विस की होटल की वह जवर्दस्त था मतलब बहुत अच्छा एकदम डिसिप्लीन और वैल मैनर्ड और आपको सर्विस एकदम आप जितनी बार बोलेंगे जितनी चीज़े महाई आपको तुरंट एकदम लाते रेंगे तो वह च कैसे लगी प्लीज प्लीज कमेंट करके मुझे बताइएगा और इसका नेक्स पार्ट जरूर देखेगा तो यह मेरा रूम है जिसका चार्जता है आप फिप्टीन हंडड उपीज और आज मेरा पहला देन है तो और रूम भी देखे अच्छा खासा फुल एयर कंडिशन औ सब्सक्राइब मैं थैंक्यू दोस्तों